आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में गिवन है फॉलोइंग bar graph जो है वो rainfall बता रहा है एट सेलेक्टेड लोकेशन। तो A B C D E F में कितना सेंटीमीटर ऑफ rainfall है जुलाई, अगस्त एंड सितंबर मंथ्स में। अब इस bar graph के थ्रू हमें बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन, ये जो स्टेटमेंट्स गिवन है 1 2 3 4, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो हम एक एक करके चारों ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट में क्या गिवन है कि जुलाई का जो rainfall है that exceeds August rainfall by 100 centimetre in each location. मतलब हर लोकेशन में जुलाई में rainfall जो है वो अगस्त से ज़्यादा है। जुलाई है शेडेड रीजन और अगस्त है ये वाइट रीजन। बट हम हर जगह देख सकते हैं कि अगस्त का जो rainfall है, अगस्त में जो rainfall है वो हमेशा जुलाई के rainfall से हर प्लेस पे ज़्यादा है। तो ये ऑप्शन तो इनकरेक्ट हो गया। अब सेकेंड देखें तो सितंबर rainfall exceeds August rainfall by 50 centimetre in each location. मतलब अब ये वाला तो सितंबर बता रहा है, ठीक है। तो हमें क्या गिवन है कि जो सितंबर का rainfall है वो अगस्त से हमेशा ज़्यादा होगा। पर अगर हम ये देखें एफ लोकेशन में अगस्त का जो डेटा है वाइट वाला, ये इससे ज़्यादा है, तो इसकी वजह से सेकेंड ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। थर्ड में क्या है कि जुलाई rainfall is lower than August rainfall in each location. और ये हमने ऑलरेडी देखा कि हर जगह वाइट का जो डेटा है वो शेडेड रीजन से ज़्यादा है, अगस्त का डेटा हमेशा जुलाई से ज़्यादा है। तो ऑप्शन 3 करेक्ट हो गया। सो ऑप्शन 3 वाला statement is the correct statement कि जुलाई में जो rainfall है वो हर लोकेशन में अगस्त के rainfall से कम है। This is our required answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।